धार्मिक आस्था या फिर जरूरत के लिए अब घर में गाय रखी जा सकती है। घर में गाय पालने पर बिजली पानी के कनेक्शन काटने पर Rajasthan हाईकोर्ट ने एक अहम आदेश दिए हैं। हाईकोर्ट ने याचिकाकर्ता के बिजली पानी के कनेक्शन फिर से चालू करने के लिए नगर निगम, पीएचईडी और जेवीवीएनएल को निर्देश देते हुए जवाब मांगा है। आपको बता दें कि Jaipur में आवारा पशुओं और अवैध डेयरियों के संचालन को लेकर Rajasthan हाईकोर्ट की खंडपीठ ने अवैध डेयरी संचालकों को नोटिस जारी कर उनके बिजली पानी के कनेक्शन काटने के निर्देश दिए, लेकिन लोगों की धार्मिक जरूरत के लिए घर में गाय रखने पर निगम की कार्रवाई को लेकर हाईकोर्ट ने ये अहम आदेश दिया है। कोर्ट ने काटे गए बिजली पानी के कनेक्शन वापस जोड़ने के भी निर्देश दिए और साथ ही में याचिकाकर्ता राधेश्याम के बिजली पानी कनेक्शन वापस जोड़ने के आदेश कोर्ट ने दिए हैं।
Jaipur शहर में अवैध डेयरियों का संचालन किया जा रहा था, उसी के संक्षेप में डी हाईकोर्ट की डीबी बेंच ने यह ऑर्डर पारित किया कि जो म्यूनिसिपल म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के कमिश्नर हैं उनको आदेश दिए कि जो भी ऐसी डेयरी का संचालन कर रहे हैं उनको विद इन टेन डेज एक नोटिस दिया जाएगा और अगर वो फिर भी ऐसी डेयरियों का संचालन या फिर अपनी गाय वगैरह वहाँ से नहीं हटाते हैं तो नगर निगम वगैरह को इन्फॉर्म किया जाएगा और वो आ, उनका बिजली और पानी का कनेक्शन काट देंगे। इसी के संक्षेप में हमने एक याचिका दायर की जहां पे हमारा बिजली और पानी का कनेक्शन काट दिया गया था। इसमें हमने ये कहा कि जो हमने जो गाय जो पशु रखे हुए थे वो हमारी रिलीजियस और पर्सनल यूज़ के लिए रखे हुए थे, हमने अपनी रिलीजियस बिलीफ के लिए रखे हुए थे। तो इसी के इसी में SB bench Sanjeev Prakash honourable justice Sanjeev Prakash Sharma ji ने यह ऑर्डर पारित किया कि अगर कोई भी आदमी एक या दो गाय अपने पर्सनल या फिर रिलीजियस बिलीफ के लिए रखता है तो उसे इलीगल डेयरी की डेफिनेशन में नहीं माना जाएगा। और मीनवाइल यह एंट्रीम ऑर्डर दिया कि हाँ, हमारा पानी और बिजली का कनेक्शन वापस से रिकनेक्ट।